Welcome back, मैं हूं आपका दोस्त Vipan and today we going to start हमारे टेंथ फेब के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। कोई भी आपको डाउट लगा तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। अगर पीडीएफ चाहिए तो SVM tutors telegram पर हमारा चैनल आपको मिल जाएगा, उसको फॉलो करना। अगर नहीं मिलता देन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, उसको क्लिक करें। अगर पीडीएफ अगर आप न्यू जुड़े हो चैनल के साथ, प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो अच्छा अच्छा कंटेंट आपको प्रोवाइड करवाते रहें। और अपना फीडबैक वीडियो के रिलेटेड जो भी आपको अच्छा लगे बुरा लगे सो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं ताकि जो हम इसमें चेंजेस ला सकें। सो करते हैं भाई स्टार्ट। जम्मू एंड कश्मीर न्यूज़ में बन चुका है, इंडिया की एक यूटी है जो कि in the north of India पाई जाती है। सो इंडिया का जो फर्स्ट ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट कहाँ पर खुला है? इन दी गुलमार्ग में, समझे भाई। सो मेनली इसका मेन मोटिव क्या है? टूरिस्ट को यहाँ पर प्रमोट करना, उनको अट्रैक्ट करना, इसके लिए। सो, इसका मेन रीज़न है। मैं भी आपको तभी बता रहा हूँ कि आप जाइए, इसको देखिए, अच्छी प्लेस है। अगर जब आप पैसे कमाओगे देन आपकी शादी होगी, देन आप जा सकते हो वहाँ पर। देन ये डेवलप किया गया है बाय the कोल्हू ग्रीन हाइट्स के द्वारा, ठीक है जी, इंपॉर्टेंट है, सो अच्छी बात है। देन अब देखो जम्मू एंड कश्मीर के बारे में कुछ फैक्ट। श्रीनगर कैपिटल है। पहाड़ी नाम की एक कम्युनिटी न्यूज़ में थी भाई जो बिलोंग करती है from the Jammu and Kashmir. अभी हाल ही में एसटी कैटेगरी के अंदर उनको डाला गया था। ओके, सो एक कमीशन बैठा था जीडी शर्मा कमीशन, उसके अकॉर्डिंग इनको एसटी कैटेगरी में डाला गया, समझे बात। और जो फोर्थ हेली इंडिया एक समिट हुई थी, कहाँ पर हुई थी? In the Jammu and Kashmir में। सो जो कि हमारे ज्योतिरादित्य सिंधिया जी, जो कि हमारे सिविल एविएशन मिनिस्टर हैं, उनके द्वारा उसको होस्ट किया गया था। और इसकी थीम क्या थी? हेलीकॉप्टर के बारे में, मीन्स के helicopter the for the last mile connectivity, for the last mile connectivity, समझे भाई, ये भी हुआ। देन उसके बाद में देखिए जो इंडिया का जो फर्स्ट ग्रीन इंक्यूबेशन फैकल्टी यहाँ पर लाई गई थी, green incubation faculty in the Jammu and Kashmir में। और जो first cable stayed rail bridge वो भी इंट्रोड्यूस हुआ था इन दी जम्मू एंड कश्मीर में। नेक्स्ट यहाँ पर जो फर्स्ट ड्यूटी बनी है जिसके द्वारा डिस्ट्रिक्ट गुड गवर्नेंस इंडेक्स को इंट्रोड्यूस किया गया, गुड गवर्नेंस इंडेक्स को, समझे भाई। सो ये सभी हमारे इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो कि belong with the Jammu and Kashmir relate करते हैं। और एक बात और इम्पोर्टेंट है भाई जो कि हमारी एंशिएंट हिस्ट्री से डिपेंड करती है, जो मांडा, मांडा एक यहाँ पर सिटी है, एक एरिया है जो कि वो नॉर्थ मोस्ट एरिया है, north most city in the Indus valley civilization, वो कहाँ पर पड़ती है? In the Jammu and Kashmir Manda. So समझ को इनको ध्यान में रखिए उसको, इस फैक्ट को। देन चलते हैं अब नेक्स्ट यहाँ पर कुछ अवार्ड्स हैं और कुछ अपॉइंटमेंट हैं, उनके बारे में यहाँ पर देखेंगे। इंडियन अमेरिकन स्टूडेंट है नताशा जी, जहाँ पर इनको world brightest for the second consecutive year इनको सिलेक्ट किया गया। एक यूएस बेस्ड जो जॉन्स हॉपकिन सेंटर है फॉर द टैलेंट यूथ के लिए, उनके द्वारा एक टेस्ट कंडक्ट किया गया था, उसमें इनका नेम आया, उन्होंने टेस्ट दिया था, दैट्स वाई. सो ध्यान में रखना नताशा जो कि इंडियन अमेरिकन है, बिलोंग करती है फ्रॉम दी अमेरिका, इस लिस्ट में उनका नेम आया। अब यहाँ पर देखिए अप्सरा ए अय्यर, जो ये भी क्या है, एक इंडियन अमेरिकन है, ये फर्स्ट वुमेन बने जो कि इलेक्ट किए जा चुके हैं for the Harvard law review के लिए। सो वहाँ पर जो सेकंड ईयर के स्टूडेंट हैं हार्वर्ड लॉ स्कूल के, सो इनको एज इलेक्ट किया गया फॉर दिस पर्पज़ के लिए, ठीक है। सो प्रेसिडेंट बन चुके हैं इसके हार्वर्ड लॉ रिव्यू के। सो ध्यान में रखें उनका नेम। अब कुछ और स्किल्ड हमारी जो पर्सनैलिटीज़ थे जो न्यूज़ में थे जो कि इंडियन अमेरिकन है, जैसे देखो इंडियन अमेरिकन एस्ट्रोनॉट हैं जो राजा जे चारी, जो कि नॉमिनेट किए गए थे for the US air force brigadier general के रूप में। किनके द्वारा? यूएसए के प्रेसिडेंट कौन है? जॉन बिडेन के द्वारा। नेक्स्ट जनानी रामचंद्रन, जो कि youngest and the first L G B T Q woman बने थे, जिन्होंने ओथ ली थी ओकलैंड सिटी के काउंसलर की। देन अरुणा मिलर, जो कि फर्स्ट इंडियन अमेरिकन बने, जो कि लेफ्टिनेंट जनरल बने इन दी मैरीलैंड यूएसए में। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए एक सेकंड, ये रहा मनप्रीत मोनिका सिंह, जो कि first female Indian origin Sikh जज बने इन दी यूएसए में, ठीक है जी। सो ध्यान में रखियो, इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जी हमारे सभी जो कि अभी न्यूज़ में थे सभी। नेक्स्ट चलते हैं, कुछ अपॉइंटमेंट हैं जो कि इंडिया के रिलेट करती हैं भाई। के सत्यनारायण राजू जी, ये बन चुके हैं M D and C O of Canara bank. So replace करेंगे एल बी प्रभाकर को। सो नेम इंपॉर्टेंट बन चुका है, अगर बैंकिंग के पेपर की तैयारी कर रहे हो देन जहाँ से क्वेश्चन बनने के चांस है। सो यहाँ पर कनारा बैंक के headquarter in the Bengaluru, founder कौन है यहाँ पर? M B Lal Subba Rao Pai. And जो इसके फाउंड कब हुआ था? 1 जुलाई 1906 में, ठीक है जी। सो चलते हैं नेक्स्ट। यहाँ पर आरबीआई न्यूज़ में था क्योंकि मॉनेटरी, मॉनेटरी पॉलिसी के द्वारा अभी हाल ही में जो रेपो रेट को इंक्रीज किया गया कितने परसेंट, जहाँ पर अब हो चुका है जी 6.50%, इसको 25 बेसिक पॉइंट से इंक्रीज किया गया। सो देखो अगर रेपो रेट इंक्रीज होगा, रेपो रेट इंक्रीज होने के साथ में क्या होगा, हमारी जो मार्केट है उसमें पैसे की कमी आएगी, मनी कम होगी। अगर मनी कम होगी देन इन्फ्लेशन क्या होगी, कम होगी। समझे फैक्ट? जितनी ज़्यादा हमारी मार्केट में, हमारी जो इंडस्ट्री मीन्स कि हमारी सोसाइटी में जितनी ज़्यादा मनी होगी देन उसके साथ में मनी इंक्रीज करेगी, देन क्या होगा, इन्फ्लेशन।
वो भी इंक्रीज करेगी। अगर मनी डिक्रीज करेगी देन इन्फ्लेशन भी डिक्रीज करेगी। उसी तरह अब रेपो रेट अगर इंक्रीज करेगा देन मनी डिक्रीज करेगी, अगर मनी डिक्रीज करेगी देन इन्फ्लेशन भी डिक्रीज करेगी। सो ध्यान में रखिए इस पैटर्न को। रेपो रेट के इंक्रीज होने के साथ में क्या होगा, जो आरबीआई हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया क्या करेगा, जो हमारी सोसाइटी से, हमारे लोगों के बीच में से, हमारे बैंकों में से पैसे को सक करेगा, ठीक है। सो दैट्स वाई जो हमारा क्या होगा, इन्फ्लेशन कम होगी। जो गवर्नर कौन है, शक्तिकांता दास जी, ठीक है। सो ये इसको बढ़ा चुके हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट है हमारे लिए, यही बात है। नेक्स्ट चलते हैं, अब आरबीआई के बारे में कुछ फैक्ट देखेंगे। Under the ministry of finance के ये काम करेगा, जो कि मेंटेन करता है हमारी करेंसी को, इशू करता है न्यू नोट्स को, ठीक है। सो सभी ये इसके काम है आरबीआई के। और जो हमारे कॉइन्स बनते हैं कहाँ पर बनते हैं, हिंदी मुंबई, अलीपुर, कोलकाता, देन सिफाबाद हैदराबाद में, then Chillapalli in the Hyderabad, Noida में, यूपी में। सो यहाँ पर ये बनते हैं हमारे कॉइन्स। जो हमारे नोट्स बनते हैं प्रेस में, जो कौन सी है, नासिक में है, जो कि वेस्टर्न इंडिया के लिए, देन सेंट्रल इंडिया के लिए देव-, देवस में है, देन मैसूर में है साउथर्न इंडिया के लिए, और जो ईस्टर्न इंडिया के लिए कहाँ पर है, सेलबोनी में। सो हमारी फोर प्रेसेस हैं, ओके। नेक्स्ट यहाँ पर बता रहे हैं हेडक्वार्टर मुंबई में, महाराष्ट्र में आरबीआई के, जो सेटअप हुआ था हिल्टन जंग कमीशन के द्वारा। फर्स्ट गवर्नर कौन थे, सर ब्रोवन स्मिथ, जो कि ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते थे। और फर्स्ट इंडियन गवर्नर कौन बने, C D Mukherjee Deshmukh, C D Deshmukh, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई, इनको ध्यान में रखियो। नेक्स्ट अब कौन है गवर्नर हमारे, शक्तिकांता दास जी। फाउंड हुआ था 1 अप्रैल 1935 को कोलकाता में। Then after the independence means कि 1947 के बाद जब हमें इंडिपेंडेंस मिली थी 1949 में इसको क्या किया गया, नेशनलाइज किया गया। अंडर दी ब्रिटिश राज ये फाउंड हुआ था। करेंसी जो इंडियन करेंसी क्या है, रुपी, और रिजर्व कितने हैं जो चेंज होते रहते हैं, सो ध्यान में रखने की हमें जरूरत नहीं है। देन एक रोशनी ये एक कैंपेन था जो पीएन हाउसिंग फाइनेंस के द्वारा लॉन्च हुआ था, ठीक है जी। एक अफोर्डेबल हाउस लोन प्रोवाइड करने को लेकर जिस था, ठीक है, रोशनी। सो देन उसके बाद में बैंकर ऑफ द, देखो ये इंपॉर्टेंट है अभी हमारे लिए, banker bank of the year award 2022 का किनको मिला, कनारा बैंक को, जिसको हम ऑस्कर अवार्ड भी कहते हैं बैंकिंग सेक्टर का। सो दैट्स वाई इंपॉर्टेंट है। कनारा बैंक के जो हमारे अब बन चुके हैं, ये भी इंपॉर्टेंट बन चुके हैं, सत्य नारायण राजू जी। सो इन चीज़ों को हम रिलेट करते हुए चलेंगे, कुछ फैक्ट जो भी न्यूज़ में होंगे। Then vigil aunty campaign news में था, जो कि एच डी एफ सी के द्वारा स्टार्ट हुआ था, मेनली जो हमारे सिटीजन्स को प्रमोट करने को लेकर, मीन्स के आप अपनी जो भी प्राइवेसी है उसको लोगों के साथ ना शेयर करें, ना तो ओ टी पी करें। देन उधर हमारी जो पर्सनल हमारी क्वालिटीज़ हैं, पर्सनल जो हमारे अकाउंट के रिलेटेड इंफॉर्मेशन है लोगों के साथ प्रोवाइड करना बंद करें, तो उसको लेकर ये स्टार्ट हुआ था। Then State Bank of India जो हमारा फर्स्ट ब्रांच इनके द्वारा बनाई गई थी बेंगलुरु में, जो कि स्टार्टअप को मेनली फोकस करने को लेकर, ठीक है। नेक्स्ट भाई रिपोर्ट एंड रैंकिंग जो मिल्क की प्रोडक्शन में इंडिया सबसे आगे पहुंच चुका है भाई, 24% कंट्रीब्यूट कर रहे हैं वर्ल्ड लेवल पर हमारी जो इंडियन इंडस्ट्री है मिल्क की। So food and agriculture organisation के द्वारा कोऑपरेटिव स्टैटिक डाटाबेस को यहाँ पर रिलीज किया गया। उसके अंदर ये बताया गया इंडिया का रैंक फर्स्ट है ऑल ओवर द वर्ल्ड में। अगर देखा जाए हमारे स्टेट के अकॉर्डिंग देन यूपी रहा टॉपर, मीन्स के इंडिया सबसे ज़्यादा, और हमारे इंडिया के अंदर देखें देन यूपी हमारा फर्स्ट नंबर पर है प्रोडक्शन ऑफ मिल्क को लेकर, जो हमारा कहते हैं यहाँ पर 51% ग्रोथ कर चुका है इन दी लास्ट 8 ईयर में, जहाँ पर जो हमारी 5% ऑफ द नेशनल इकोनॉमी है इससे रिलेट करती है विद दी मिल्क सेक्टर से, और 80 मिलियन पीपल डायरेक्टली और इनडायरेक्टली रिलेट करते हैं विद दी हमारे इस सेक्टर में एम्प्लॉयड है, काम करते हैं। National programme for dairy development India में ये काम करता है फॉर द डेवलपमेंट ऑफ हमारे मिल्क सेक्टर, साथ ही में हमारे सभी आपको पता होगा एनिमल्स की जो जैसे काओ बफलो की प्रोडक्शन को बढ़ाने को लेकर। अभी कुछ टाइम पहले आपको पता होगा बद्री काओ की जेनेटिक मॉडिफिकेशन के लिए काम चल रहा था, वो कहाँ से बिलोंग करती थी? फ्रॉम दी उत्तराखंड, समझे भाई। देन लॉन्च हुआ था ये मिशन जो हमारा national programme for the dairy development है, 2014 में इसको स्टार्ट किया गया था। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए ये कुछ हमारे मिशन हैं, हमारे इनिशिएटिव हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा लिए गए थे। राष्ट्रीय गोकुल मिशन जो कि 2014 में स्टार्ट हुआ था, जहाँ पर इतनी रुपए जो 2025 करोड़ यहाँ पर इन्वेस्ट करने को लेकर जो हमारी इंडिजीनियस ब्रीड है उनको यहाँ पर डेवलप करने को लेकर, उनकी कंजर्वेशन के लिए काम करने को लेकर जो स्टार्ट हुआ, ठीक है। देन यहाँ पर national animal disease control programme ये भी लॉन्च किया गया था 2019 में, जो कि कंट्रोल करता है जो फुट एंड माउथ डिजीज़ होती हैं हमारे एनिमल्स को, जैसे कि काउ, बफलो, कैटल को, उससे लेकर देन साथ ही में ब्रेसिलोसिस, इन दोनों की बीमारियों से बचाने के लिए ये हमारा मिशन स्टार्ट हुआ था। अभी आपको सुना होगा हमने लिम्पी पॉक्स डिजीज़ जो न्यूज़ में थी, जो कि हमारी गुजरात, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान तक फैलती हुई बहुत सी डिस्ट्रिक्ट में इसने इम्पैक्ट डाला था, हमारे जो मिल्क के सेक्टर को बहुत ज़्यादा इसने नेगेटिव इम्पैक्ट शो किया था। So then top milk production state बन चुकी है हमारी उत्तर प्रदेश। एंड जो हमारे union minister of fishery and animal husbandry and dairy कौन है हमारे श्री परसोत्तम रूपाला। सो इनके द्वारा ये बताया गया अभी हमारे इंडिया फर्स्ट नंबर पर है, ठीक है। सो ध्यान में रखियो, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है भाई। कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के लिए ये आपके लिए क्वेश्चन है, मिल्क रिलेटेड क्वेश्चन मैं लेकर आया हूँ कुछ। ऑपरेशन फ्लड न्यूज़ में था, सो कौन से सेक्टर से बिलोंग करेगा? ये करेगा भी मिल्क की प्रोडक्शन को लेकर, जो डेयरी प्रोडक्ट को लेकर। सो कब स्टार्ट हुआ था? फादर ऑफ वाइट रेवोल्यूशन हम किनको मानते हैं? वर्ल्ड मिल्क डे कब सेलिब्रेट करते हो और साथ ही में नेशनल मिल्क डे कब करते हो? देन एसिड जो प्रेजेंट होता है हमारे मिल्क में और पीएच वैल्यू ऑफ द मिल्क, ये सभी हमारे इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जहाँ से क्वेश्चन पेपर में बनते रहते हैं। सो आपको पता होना चाहिए भाई। सो देखिए ये सभी आंसर्स हैं इसके। 1970 में स्टार्ट हुआ था ऑपरेशन फ्लड, जो हमारे फादर ऑफ वाइट रेवोल्यूशन हम मानते हैं वर्गीस कुरियन को, उनके द्वारा इंडिया में ऑपरेशन फ्लड, साथ ही में हमारे डेयरी जो डेवलपमेंट को लेकर बहुत अच्छे काम किए गए थे, ठीक है। देन वो जो हमारा वर्ल्ड वर्ल्ड मिल्क डे कब सेलिब्रेट करते हैं? ऑन दी फर्स्ट जून को and national milk day on the twenty six November को। एसिड प्रेजेंट होता है जो हमारे मिल्क में, उसको कहते हैं हम लैक्टिक एसिड। जो पीएच वैल्यू हमारी कितनी है? 6.7 से लेकर 6.9 परसेंट। ये सभी क्वेश्चन पेपर में आपको मिलेंगे भाई, मैक्सिमम चांस है यहाँ से क्वेश्चन बनने को लेकर, दैट्स वाई मैं आपको ले लेकर आया हूँ। जहाँ पर देखो, जैसे मैंने ये स्लाइड देखी, आप ना क्या करना है, इसको चेक करना भी आपको आते हैं, देन मैं नेक्स्ट स्लाइड में जाऊंगा, देन आपको आंसर पता चल जाएगा। इसमें साथ में आपकी रिवीजन भी होगी और नया कंसेप्ट पता चलेगा, न्यू कंसेप्ट आपको दिमाग में फिट होगा। ये हमारा रिवीजन के परस्पेक्टिव से क्वेश्चन है भाई। According to all India survey of higher education दो हज़ार बीस इक्कीस का हुआ था, उसमें बताओ सबसे ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ कौन सी स्टेट में थी, ठीक है जी। सो यहाँ पर कित, किसके बीच में थी ये सबसे ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ कहाँ पर थी? राजस्थान में। सो सबसे ज़्यादा कॉलेजेस कहाँ पर थे? इन दी यूपी में। सो ध्यान में रखियो इन फैक्ट को, देखिए जी। नेक्स्ट चलते हैं यहाँ पर ऑपरेशन दोस्त, अभी हाल ही में न्यूज़ में था, बताओ किस पर्पज़ के लिए? जो हमारे इंडियन स्टक हुए थे यूक्रेन में उसके लिए, हमारे गोवा को लिबरेट करवाने के लिए, या जो टर्की एंड सीरिया की हेल्प करने को लेकर। सो इम्पोर्टेंट अभी क्योंकि ऑपरेशन दोस्त न्यूज़ में था, सो सभी को पता भी होगा वैसे। टर्की एंड सीरिया के बीच में जो हम आपको बताओगे अर्थक्वेक के कारण उनको बहुत से डिजास्टर से जूझना पड़ रहा है, इकोनॉमिक क्राइसिस से जूझना पड़ रहा है। दैट्स वाई हमारे इंडिया के द्वारा नेशनल जो हमारे रेस्क्यू ऑपरेशन फोर्सेज हैं, ठीक है जी, उनको हमने भेजा वहाँ पर। देन साथ ही में हमारी मेडिकल असिस्टेंट यहाँ पर प्रोवाइड कर रहे हैं हम, ठीक है। सो साथ ही में डॉग स्क्वाड जा रहा है जो कि हमारे वहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन में काम करेगा। सो जो काम है सभी ऑपरेशन दोस्त के अंदर हम कर रहे हैं, जो कि टर्की और सीरिया को हेल्प कर रहे हैं। सो यहाँ पर देखिए ये सभी यहाँ पर लिखा आपको दिखाई देगा इन दी आपकी पीडीएफ में। ओके, समझे बात भाई। सो ध्यान में रखियो, help to Turkey and Syria. जो देखो जो हमारे स्टक हुए थे यूक्रेन में 2022 में, उनके लिए हमने कौन सा चलाया था? ऑपरेशन गंगा। और जो हमारा लिबरेट करवाने के लिए गोवा को यहाँ पर कौन सा चलाया था हमने, बताओ? ऑपरेशन विजय, ठीक है जी। तो नेक्स्ट चलते हैं। युवा संगम रजिस्ट्रेशन पोर्टल अभी हाल ही में दिल्ली में लॉन्च किया गया, दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा नहीं, दिल्ली में लॉन्च हुआ। किन के द्वारा? एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान जी के द्वारा। तो यहाँ पर मेनली क्या करेंगे, जो हमारी नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स हैं, सभी जानते हो नॉर्थ ईस्ट स्टेट कौन कौन सी हैं, जैसे सिक्किम, यहाँ पर असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा एंड मेघालय। इन सभी में क्या करेंगे, उन वहाँ पर जो यूथ है उनको हमारे अदर इंडिया के साथ जोड़ने के लिए एक एफर्ट उठाएंगे। ट्वेंटी थाउजेंड जो यूथ है वो ट्रैवल करेगी ऑल ओवर द इंडिया, दूसरे के कल्चर को जानेगी। देन क्या एक दूसरे के बीच में इंटरेक्शन के बाद में क्या होगा, हमारा देश इकट्ठा डेवलप होगा एक भारत श्रेष्ठ भारत स्कीम के अंडर।
जो ये स्कीम है एक भारत श्रेष्ठ भारत, ये क्या है, 2015 में पीएम मोदी के द्वारा लॉन्च हुई थी। ऑन दी जो बर्थ एनिवर्सरी हमने सेलिब्रेट की थी सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की। सो प्लीज़ पे आप, आप इसको डालना, कमेंट बॉक्स में डालें वल्लभ भाई पटेल जी की बर्थ एनिवर्सरी कब है। अगर आपने वीडियो लेक्चर अच्छे से देखा है, समझा है, देन आपको ये पता चल गया होगा भाई। सो ध्यान में रखियो ये किया गया था। और आल्सो उस दौरान जो बजट आया था उसमें भी इनको बताया गया था भी ऑल ओवर द इंडिया को कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे। जैसे कि आपने सुना होगा यार one world one sun one grid, उसके जरिए हमारे जो वर्ल्ड को हमारी सन की रेज के लिए मीन्स कि रिन्यूएबल एनर्जी के लिए जोड़ेंगे। देन ये हमारी जी ट्वेंटी की समिट हो रही है, वहाँ पर सुना होगा one world one one family. So ठीक है, उसको भी ध्यान में रखियो। सो ऐसे जो भी हमारी समिट्स हैं सभी ऑल ओवर द वर्ल्ड को एक इकट्ठा लाने के लिए वासुदेव कुटुंबकम मीन्स कि ऑल ओवर द वर्ल्ड क्या है, एक फैमिली है। आपको पता होगा टर्की के साथ हमारे रिलेशन अच्छे नहीं है, फिर भी हम उसकी हेल्प क्यों कर रहे हैं भाई? क्यों? क्योंकि अगर हम सभी वर्ल्ड को एक मानते हैं देन टर्की भी उसका हिस्सा है। अगर हम उसकी हेल्प करेंगे देन ही हम इस जो हमारा मुद्दा है जी ट्वेंटी का, इसको कंप्लीट फुलफिल कर पाएंगे। समझे बात भाई? सो दैट्स बाई इंपॉर्टेंट है। मुद्दे से नहीं भटकना चाहता, लेकिन युवा संगम आप ध्यान में रखियो, जो कि नॉर्थ ईस्ट स्टेट के साथ वहाँ के युवा को हमारे ऑल ओवर द इंडिया से कनेक्ट करने को लेकर जो स्टार्ट हुआ, कहाँ पर? इन दी दिल्ली में। किसके द्वारा लॉन्च हुआ? By the education minister Dharmendra Pradhan ji के द्वारा। नेक्स्ट यहाँ पर ये रही हमारी स्टेट्स जो कि नॉर्थ ईस्ट में है, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, असम, मेघालय और साथ ही में सिक्किम। ठीक है जी। सो ध्यान में रखियो इसको, इंपॉर्टेंट है। ये रही सेवन सिस्टर्स, ठीक है जी, इनको सेवन सिस्टर्स कहते हैं, अरुणाचल प्रदेश, असम, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा एंड मेघालय को। नेक्स्ट यहाँ पर schedule of the Indian constitution, ये देखिए आपको पता होगा सभी शेड्यूल्स के बारे में बताओ। जो शेड्यूल थर्ड है किससे बिलोंग करता है, फाइव किससे, सिक्स किससे, सेवन किससे, टेन किससे। आप प्लीज़ एक बार वीडियो को पॉज करना, देन इसको रिवाइज कर लेना, नहीं तो मैं अगली स्लाइड में आपको पता चल जाएगा। सो मैं करता हूँ अब, देखिए जो शेड्यूल थर्ड है बिलोंग करता है ओथ से लेकर, जो भी हमारे गवर्नर को, हमारे सीजीआई को, हमारे प्रेसिडेंट को, प्राइम मिनिस्टर को जो भी ओहदा लाएगा उसके लेकर है जी शेड्यूल हमारा। शेड्यूल फिफ्थ किससे रिलेट करेगा? शेड्यूल ट्राइब को लेकर, उनको हमारी फैकल्टीज प्रोवाइड करने को लेकर, दैट्स वाई स्टार्ट हुआ था। शेड्यूल सिक्स बताता है असम, मेघालय, त्रिपुरा एंड मिजोरम के बारे में, उनकी जो स्पेशल कुछ प्रोविज़न बनाए गए उस एरिया के बारे में। सो शेड्यूल सिक्स में है वो। देन शेड्यूल सेवन जो हमारी centre list, concurrent list, state list के बारे में बताता है भी कौन से काम सेंटर करेगा, कौन सा स्टेट करेगा, कौन से इकट्ठे मिलकर करेंगे। ठीक है जी। देन शेड्यूल टेन बताएगा एंटी डिफेक्शन के बारे में। एंटी डिफेक्शन क्या है?
ये क्या है ना, कई बार दल बदलू कानून है ये, कोई स्टेट कोई हमारी पार्टी है उसमें जो कुछ मेंबर हैं क्या करते हैं ना, एक पार्टी में जीत गए देन पार्टी को चेंज कर लेते हैं, देन उस दौरान वो उनकी जो सीट है वो डिफेक्ट हो जाएगी, मीन्स कि वो अपनी उस, उसको जो उनको मिली है वो बने हैं पावर में आए हैं, उनकी वो पावर ख़त्म हो जाएगी। सो वो उसे कहते हैं एंटी डिफेक्शन लॉ, समझे भाई। सो नेक्स्ट हमारे अभी हाल ही में न्यूज़ में था दल बदलू कानून के बारे में, जो न्यूज़ में रहता है क्योंकि सभी पार्टीज़ क्या करती हैं दूसरे के एमएलए को खरीदना स्टार्ट कर देती हैं जो पावर में आने को लेकर, दैट्स वाई देन ये एंटी डिफेक्शन लॉ हमारा न्यूज़ में आएगा। सो मेनली आपको ओवरव्यू चाहिए, पेपर में क्या पूछेंगे, जो टेंथ हमारा जो शेड्यूल है किससे रिलेट करता है, एंटी डिफेक्शन से। जो थर्ड शेड्यूल है हमारा ओथ से लेकर, ठीक है। डीपली हम फिर कभी हमारी पॉलिटी के लेक्चर में करेंगे, ठीक है। सो करते हैं स्टार्ट भी। यहाँ पर नेक्स्ट एनटीपीसी ने अभी हाल ही में बैंक किया, एक अवार्ड मिला इनको एटीडी बेस्ट अवार्ड 2023 का, सिक्स्थ टाइम, मीन्स की जो इनकी जो जो उनका मेनली वर्क है under the learning and development को लेकर एनटीपीसी को ये अवार्ड मिला किसके द्वारा, बाय दी यूएसए के बेस्ड एक association for the talent development ये दिया गया फॉर दी सिक्स ईयर के लिए, मीन्स के सिक्स्थ ईयर पहले भी मिला था, पांच बारी पहले मिल चुका है, सिक्स टाइम इनको ये अवार्ड मिल रहा है, जो कि इनका सक्सेस है इनके एरिया ऑफ टैलेंट डेवलपमेंट को लेकर। और ये एक हाईएस्ट वर्ल्ड का लार्जेस्ट एसोसिएशन है in the field of talent development को लेकर ये अवार्ड है, डिपेंड रेट करता है, ये अवार्ड दिया गया, जो कि जो हमारी ये एनटीपीसी है, national thermal power corporation limited, so ये क्या है 1975 में बनाई गई थी, under the government of India काम करेगी। हेडक्वार्टर कहाँ पर है, न्यू दिल्ली में। सो चेयरमैन एमडी कौन है इसके, गुरदीप सिंह जी, ठीक है जी। सो चलते हैं अब नेक्स्ट कुछ फैक्ट देखेंगे। अब देखो थर्मल पावर प्लांट जो इंडिया में है, सो सभी जो हमारे थर्मल प्लांट है मैक्सिमम इंडिया में, सो एनटीपीसी के अंडर आते हैं, लेकिन कुछ हमारे प्राइवेट सेक्टर के भी अंडर आने लगे हैं, जैसे Godda thermal plant power plant news में था, कहाँ पर है, झारखंड में। सो वहाँ से हम बांग्लादेश को अब क्या करेंगे, इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करेंगे। सो कुछ हमारे थर्मल प्लांट अभी न्यू इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान में रख सकते हो उनको। सो देखिए बताओ कहाँ पर है जी, विंध्याचल कहाँ पर है, रिहांद कहाँ पर है, हुसैन सागर कहाँ पर है, मुंद्रा एंड इंदौर ये कहाँ पर है सभी। सो देखिए विंध्याचल कहाँ पर है, इन मध्य प्रदेश, जो कि इंडिया का सबसे बड़ा सबसे बड़ा हमारा क्या है thermal power plant, so Singrauli district में पड़ता है जी। नेक्स्ट है जहाँ पर रिहांद सुपर थर्मल प्लांट कहाँ पर है, इन दी उत्तर प्रदेश में। Next Hussain Sagar in the Hyderabad and जो मुंद्रा थर्मल पावर प्लांट कहाँ पर है, इन दी गुजरात में। देन इंदौर कहाँ पर है, जो कि एक सिटी है इंदौर, कहाँ पर, तमिलनाडु में, वहीं पर है ये इंदौर थर्मल पावर प्लांट।
सो इंपॉर्टेंट अभी ध्यान में रखिए उनको, सभी फैक्ट है हमारे इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट चलते हैं। सेबी के द्वारा अभी हाल ही में कुछ न्यू बॉन्ड्स इशू करने को लेकर बताया गया भी हम इस बॉन्ड को भी इशू कर सकते हैं। आपने सुना होगा जो हमारी इंदौर सिटी है उसके द्वारा ग्रीन बॉन्ड्स इशू किए गए थे। क्यों किए गए थे? मेनली वहाँ पर ग्रीनरी को बढ़ाने को लेकर एक फंडिंग उठाते हैं। उन्होंने ये रजिस्टर किए थे उन दिन हमारा नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर। सो, उसी तरह कुछ हमारे ब्लू बॉन्ड और येलो बॉन्ड और ग्रीन बॉन्ड के बारे में कुछ फैक्ट बताऊंगा आपको। ब्लू बॉन्ड किसके लिए होंगे? वाटर मैनेजमेंट को लेकर, साथ में मिराइन। मिराइन क्या होता है हमारा एक्वेटिक एनिमल्स को लेकर, उनकी प्रोटेक्शन को लेकर, उनकी जो हेल्प को लेकर, ठीक है, कैसे हम मैनेज कर सकते हैं, उसके लिए ब्लू बॉन्ड इशू कर सकते हैं। येलो बॉन्ड किसके लिए होंगे? फॉर दी सोलर एनर्जी को लेकर, ठीक है। अब जो ग्रीन बॉन्ड ये क्या है, मेनली ग्रीनरी को लेकर होंगे, पैसा उठाएंगे लेकिन ग्रीनरी की फील्ड में हम इन्वेस्ट करेंगे, जैसे रिन्यूएबल एनर्जी, क्लीन ट्रांसपोर्टेशन को लेकर, सस्टेनेबल वाटर मैनेजमेंट को लेकर, ये सभी क्या है हमारे ग्रीन बॉन्ड्स, समझे भाई। अब देखो ये ग्रीन बॉन्ड्स के बारे में फर्स्टली अनाउंस किया गया था हमारे यूनियन मिनिस्टर जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं निर्मला सीतारमन जी के द्वारा, कब? 2022-23 के शायद जो हमारा फाइनेंशियल उसमें था, ठीक है, अभी हाल ही में बजट आया था उसमें ये रिप्रेजेंट किया गया था ग्रीन बॉन्ड्स के बारे में। यहाँ पर देखिए अब सेबी, सेबी क्या है? Security and exchange board of India, कब बना था? 1992 में। क्योंकि देखो 1991 में आपको सभी को पता होगा, ये क्वेश्चन पहले पेपर में आया हुआ है, 1991 में हमारे फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे? कौन थे भाई? मनमोहन सिंह जी। अभी हाल ही में इनको अवार्ड मिला था यूके की तरफ से। मनमोहन सिंह जी इसके जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर थे 1991 में। क्यों? इनके द्वारा ना एक एलपीजी नाम के रिफॉर्म्स लाए गए थे, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, ये रिफॉर्म लाए गए थे। ये फाइनेंस मिनिस्टर थे under the Narasimha Rao government. Narasimha Rao किसकी पार्टी के बिलोंग करते थे भाई? कांग्रेस से बिलोंग करते थे। इनके अंडर जो फाइनेंस मिनिस्टर थे और ये इंपॉर्टेंट थे एलपीजी रिफॉर्म्स लाने को लेकर। देन एक अगले ही साल 1992 में एक काम हुआ, हर्षद मेहता स्कैम, जिसमें नरसिम्हा राव का भी नेम आ रहा था। सो आपने अगर देखी हो सीरीज आपको पता होगा, जहाँ पर हर्षद मेहता स्कैम के बाद में हमारे सेबी एग्जिस्टेंस में आई, ठीक है। सेबी का मेन मीनिंग क्या है? जो सिक्योरिटी करना एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया की, जैसे स्टॉक एक्सचेंज में कुछ धांधलेबाजी तो नहीं हो रही है, नेगेटिव जो कुछ ऐसी कंपनीज बन रही थी वहाँ पर जो एग्जिस्टेंस में नहीं थी लेकिन फंडिंग उठा रही थी लोगों से। कुछ लोग क्या करते हैं कि नई नई कंपनी आती है, न्यू कंपनी आती है, उसमें इन्वेस्ट कर देते हैं भी ये न्यू कंपनी होगी देन आने वाले टाइम में ग्रोथ दिखाएगी, लेकिन अगर वो कंपनी ना हो देन सो उसको चेक करने के लिए सेबी के द्वारा ये काम करती है सेबी। इसके हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई में। और मधुबाई पुरी बूच जो कि फर्स्ट वुमेन इसके चेयरमैन बने थे, ठीक है। सो इंपॉर्टेंट अभी ध्यान में रखिए इनको। अभी करंटली हमारे जो चेयरमैन है इसके मधुबाई पुरी बूच। नेक्स्ट, मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना जो कि मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च की गई, मेनली सीनियर सिटीजन को लेकर। इनको क्या है, अफोर्ड जो यहाँ पर प्रॉपरली पिलग्रिम साइट्स जो इंडिया में, उनको घूमने के लिए हेल्प करेंगी। जो यहाँ पर जो, जो भी खर्चा होगा स्टेट गवर्नमेंट उठाएगी मध्य प्रदेश की, जो कि सिक्सटी ईयर जो हमारे सिटीजन्स हैं इसको अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है जी, ये हमारी स्कीम है, इंप्लीमेंट की जाएगी by the Indian railway corporation, जो टूरिज्म जो केटरिंग सर्विस है उसके द्वारा इसको किया जाएगा। Indian railway catering and tourism corporation के द्वारा इसको किया जाएगा, हेल्ड किया जाएगा। जहाँ पर प्रॉपरली फूड एंड साथ ही में ट्रैवल कॉस्ट, ड्रिंकिंग वगैरह सभी यहाँ पर प्रोवाइड की जाएंगी टूरिज्म के टाइम पर। सो ध्यान में रखना, मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना मध्य प्रदेश के द्वारा स्टार्ट हुई। एक मिशन इनके द्वारा पहले भी स्टार्ट हुआ था, लाडली बहना, जो कि वन थाउजेंड रुपी देने को लेकर गर्ल्स को लेकर। ठीक है जी, सो हमारे ईयर में ट्वेल्व थाउजेंड यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे। तो साथ ही में इनके द्वारा पहले भी एक स्टार्ट हुई थी जो कि लाडली लक्ष्मी योजना। ठीक है जी, सो नेक्स्ट यहाँ पर मध्य प्रदेश की कैपिटल कौन सी है? भोपाल। इंदौर इंपॉर्टेंट सिटी है, न्यूज़ में रहती है। अभी हाल ही में ग्रीन बॉन्ड को भी उनके द्वारा रिलीज़ किया गया था। और सेवनटीन जो हमारा प्रवासी भारतीय दिवस था, हमने इंदौर में सेलिब्रेट किया था, जिसके जो हमारे चीफ गेस्ट कौन थे? गोवाना कंट्री के जो प्रेसिडेंट कौन है भाई? Irfaan Ali. Okay, then Khajuraho monuments, Sanchi Stupa and then Ujjain Mahakal temple. वहीं पर हमारे जो वैदिक क्लॉक को बनाने को लेकर बातचीत हुई थी भी वहाँ पर बनाई जाएगी। उज्जैन में ही हम जो करते हैं वो कुंभ का मेला, जो कि ट्वेल्व ईयर के बाद में बनाते हैं। क्यों ट्वेल्व ईयर के बाद में? जो जुपिटर की, जो जुपिटर है सन के अराउंड ट्वेल्व ईयर के अंदर क्या करेगा, चक्कर को कंप्लीट करेगा। सो then उसको देखकर हम बनाते हैं। और यहाँ पर कौन सी रिवर के किनारे पर? शिप्रा रिवर के किनारे पर। ठीक है जी, अभी जुपिटर न्यूज़ में था क्योंकि 92 इसके मून हो चुके हैं वर्ल्ड में, मीन्स के सैटर्न को पीछे छोड़ चुका है और फर्स्ट नंबर पर आ चुका है। समझे बात भाई। नेक्स्ट, और एक मिशन स्टार्ट किया गया था यूरोपियन यूनियन के द्वारा, जूस नाम का, जो कि जुपिटर के जो मून है वहाँ पर जाएगा, उनको स्टडी करेगा। सो मुझे लगता है अभी ज़्यादा कंटेंट नहीं होगा, आपको समझ में आ चुका है सभी बातें। अगर कोई भी डाउट लगे तो प्लीज़ बताना यार, क्योंकि मैं उस तरह का कंटेंट आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ भी आपको अच्छे से आसानी भी हो जाए उसको रीड करने को लेकर। और अगर आपको जी ऐसे लग रहा है भी आपको मैं फास्टली कर रहा हूँ, then कल को क्या करूँगा, मैं स्लाइड भी डाल सकता हूँ, स्लाइड में लिख कर ला सकता हूँ। अगर आप बताओ तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताना भी चाहिए कैसे, ऐसे चाहिए कि स्लाइड में चाहिए। सो करते हैं नेक्स्ट। अब चलते हैं आत्मा जो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला किनको, एम आर एफ जो लिमिटेड चेयरमैन है, एम डी है उसके, के एम ममीम को इनको जो दिया गया by the Maruti Suzuki India M D हशानी टेकुची के द्वारा ये रहे, ठीक है जी, इनके द्वारा इनको दिया गया। क्यों दिया गया? जो इनका जो लैंडमार्क अचीवमेंट है इनकी, उनको लेकर। सो ध्यान में रखियो, जो आत्मा लाइफ लाइफ अचीवमेंट अवार्ड है कि इनको मिला के एम मामीम को, जो कि एम आर एफ के लिमिटेड के चेयरमैन और एम डी हैं, ठीक है। सो एक इवेंट हुआ था कहाँ पर, एनुअल कॉन्क्लेव हुई थी न्यू दिल्ली में, वहाँ पर इसको दिया गया। ओके, जो आत्मा की फुल फॉर्म देखना चाहो तो देख सकते हो, ऑटोमेटिक टायर मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन। लेकिन मैक्सिमम चांस ऐसे क्वेश्चन आने के चांस कम होते हैं, क्योंकि जो प्राइवेट सेक्टर से हैं पेपर में क्वेश्चन नहीं बनता वहाँ पर, क्या पता लेकिन एग्जामिनर क्या सोच कर बैठा है भाई, लेकिन बहुत कम चांस होते हैं, क्योंकि हमारा कंटेंट और ही बहुत हो जाता है, बहुत सी हमारी गवर्नमेंट स्कीम्स हो जाती हैं, गवर्नमेंट अपॉइंटमेंट हो जाती हैं। देन ऐसे कंटेंट को डालने के लिए क्या करेगा एग्जामिनर, जो जो न्यू आया है जमा, जो जिसको पता ही नहीं है कुछ है, वो डाल सकता है, वैसे ऐसा क्वेश्चन नहीं बन सकता पेपर में। नेक्स्ट चलते हैं सम शॉर्ट न्यूज़। मोबीक्विक जो एक हमारी ऐप है उसके द्वारा फर्स्ट ऐप बन चुकी है जिसके जो सपोर्ट करेगी credit card on the UPI पर, ठीक है जी। सो सपोर्ट करेगी रुपई जो हमारा क्रेडिट कार्ड इंडिया का यूपीआई पर। देन जो हमारी आयुष मिनिस्ट्री है और साथ ही में हमारी हेल्थ मिनिस्ट्री है, आयुष मिनिस्ट्री के जो हमारे मिनिस्टर कौन है, सर्बानंद सोनोवाल। जो हेल्थ मिनिस्ट्री के कौन है, मनसुख मंडाविया। इनके द्वारा इनाग्रेट किया गया integrative medicine centre at the हमारा सफदरजंग हॉस्पिटल इन दी हैदराबाद में, ठीक है, नहीं सॉरी सॉरी यहाँ पर न्यू दिल्ली में, ठीक है जी। देन यहाँ पर India receive the highest ever जो फॉरेन इनवर्ड रेमिटेंसेस को हमने गेन किया इन दी सिंगल ईयर में 90 मिलियन डॉलर के अप्रोक्स। रेमिटेंसेस क्या होते हैं, जैसे कि हमारे कोई इंडियन है फॉरेन कंट्री में जाकर काम करेगा, देन इंडिया को वो पैसे वापस भेजेगा, उसे कहते हैं रेमिटेंसेस। सो हमने रिसीव किए, जो कि हमारे junior minister of state for the financial finance है, कौन है हमारे पंकज चौधरी, उनके द्वारा ये बताया गया इन दी राज्यसभा के सेशन अभी चल रहे हैं वहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट, सो आज की वीडियो यहीं पर कंप्लीट है भाई। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो, कुछ डाउट लगे तो भी बता सकते हो, अगर कोई भी दिक्कत परेशानी हो वीडियो को लेकर, कुछ और दिक्कत हो देन प्लीज़ बताना, मैं उस पर जो हमारा कुछ ना कुछ एफर्ट करने की कोशिश करूँगा, उसको चेंज करूँगा। अगर अच्छा लगे तो और अच्छा करूँगा, अगर बुरा लगे देन उसको तो अच्छा करना ही करना, ठीक है। और आपने वो बताया था ना भी, मैं कल को भी आप कल से भी बात हुई थी आपसे भी, कुछ स्टैटिक पोर्शन स्टैटिक पोर्शन इसमें डाला है मैंने, लेकिन मैंने क्वेश्चन के रिस्पेक्ट में डाला, जैसे मिल्क को लेकर डाल दिया, देन उसके बाद मैं हमारे पॉलिटी को लेकर शेड्यूल्स डाल दिए, ठीक है जी, थर्मल प्लांट डाल दिए, मीन्स की ज्योग्राफी होगी, पॉलिटी होगी हमारी, साथ ही में कुछ करंट के हो गए। सो ऐसे मैं क्वेश्चन डाल रहा हूँ, मीन्स के भी हमारे जो करंट के साथ जुड़े रहें और आपको रिवाइज करने के लिए आसानी हो, जल्दी से जल्दी अच्छा अच्छा कंटेंट आपको प्रोवाइड करवाते रहेंगे। सो भी वीडियो को लाइक करना प्लीज़, अपना प्रीशियस कमेंट जरूर डाल देना। अगर आप कमेंट डालोगे ना तब भी क्या होता है, भी वीडियो थोड़ी सी प्रमोट होती है, अगर वीडियो प्रमोट होती है तो मोटिवेशन मिलती है, अच्छा अच्छा कंटेंट लाने में आसानी होती है। सो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। Don't forget to subscribe and like our video. Bye bye.